नमस्कार मित्रों, कल यानी 10 जनवरी सकट चौथ तिल चौथ का व्रत है। यदि आप तिल चौथ का व्रत पहली बार कर रहे हैं और उसी समय में आपको पीरियड्स हो रहे हैं तो आप व्रत कैसे करें? महिलाओं के लिए स्पेशल वीडियो आज हम आपकी रिक्वेस्ट पर लेकर आए हैं मित्रों। तो महिलाएँ जिन्हें की पीरियड्स आए हुए हैं और तिल चौथ का व्रत पहली बार शुरू कर रहे हैं या पहले भी जो कर चुके हैं और इन दौरान व्रत करें या ना करें, मन में संशय बना हुआ है तो वही जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। यदि आप तिल चौथ का व्रत पहली बार करना चाहते हैं या पहले भी कर रहे हैं और इन्हीं दौरान आपको पीरियड्स प्रॉब्लम है, पीरियड्स देखिए ये तो नेचुरल प्रोसेस है, ये सर्कल तो महिलाओं का चलता ही रहता है। ऐसे में मन में यही रहती है कहीं हम व्रत करें और हमें व्रत का फल ना मिले या व्रत करें तो उससे हमें कुछ नुकसान ना हो। तो इसी बारे में जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। देखिए, यदि आप पहली बार व्रत कर रहे हैं तब भी आप व्रत कर सकते हैं और यदि आप पहले व्रत कर चुके हैं और इन दिनों पीरियड्स हैं तो हम व्रत करें या ना करें ये सोच रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप व्रत आसानी से ही कर सकते हैं। कुछ बातों को ध्यान रखते हुए आप अपने व्रत को कंटिन्यू कर सकते हैं। मित्रों, यदि आप पहली बार भी व्रत कर रहे हैं तो आपके व्रत का संकल्प आपके घर में आपसे कोई बड़े हैं, आपकी सासू माँ, ननद या आपके पति, उस व्रत को संकल्प रूप में धारण कर सकते हैं। मानसिक रूप से आप खुद का संकल्प ले लीजिए, लेकिन जो हाथ में जल लेके, फूल लेकर और तिल लेकर संकल्प करना होता है वो आपके स्थान पर आपके घर में जो भी हैं वो व्रत का संकल्प ले लें और उसके बाद जो भी भगवान जी को प्रसाद चढ़ाना है, बनाना है, वो आपको नहीं बनाना ना ही चढ़ाना है। आपकी जगह आपका प्रसाद आपके फैमिली मेम्बर्स, आपकी सास, आपके पति, आपकी ननद जो भी घर में है वो बना लें। वही गणेश जी के सामने पूजा अर्चना करें, दीपक जलाएं। हाँ, आप कथा सुन सकते हैं। कथा आप पढ़ नहीं सकते क्योंकि धार्मिक पुस्तकों को छूना अच्छा नहीं माना जाता, लेकिन आप किसी के द्वारा कही हुई कथा को आसानी से सुन सकते हैं। चाहे हमारे चैनल पर भी आप गणेश जी की सकट चौथ माता की कहानी चलाकर सुन सकते हैं। कथा तो इस दिन अवश्य ही सुननी चाहिए मित्रों। कथा सुनकर ही व्रत का पूर्ण फल मिलता है, लेकिन आप पूजा पाठ दूसरों से करवा लीजिए अपनी जगह पर और भगवान जी के लिए प्रसाद भी आप दूसरों से बनवा लीजिए या फिर आप रेडीमेड बाजार से मंगवा कर भगवान जी को प्रसाद अर्पण कर सकते हैं, क्योंकि कई बार घर में किसी को प्रसाद नहीं बनाना आता, हस्बैंड वाइफ अकेले रहते हैं तो हस्बैंड कहीं किचन का काम नहीं जानते, तो आप रेडीमेड प्रसाद बनवा लीजिए या मंगवा लीजिए और उसी से ही भगवान जी को भोग आपके पति लगा देंगे और उसके बाद आप प्रसाद उनके हाथ से ही अपने हाथ में लेकर ग्रहण कर लीजिए और व्रत का पारण आप कर सकते हैं। रात को आपकी जगह अर्घ भी आपकी सासू माँ, आपकी ननद या फिर आपके पति चंद्रमा को दे सकते हैं। इस तरह से मित्रों व्रत आप रखें, व्रत में पूरी श्रद्धा और प्रेम भाव के साथ आप रखें। भगवान सब जानते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, आपको व्रत का पूर्ण फल मिलेगा, क्योंकि आप मन ही मन आप पूजा कर लीजिए, मानसिक पूजा भी भगवान को अर्पण कर दीजिए, उससे भी आपको पूजा का पूर्ण फल मिलेगा। आपके स्थान पर पूजा कोई और कर सकते हैं। यदि कई बार ऐसा है आप अकेले रहते हैं और आपकी जगह पर कोई भी पूजा करने के लिए तैयार नहीं है, तो आप अपनी सहेली से, कई लड़कियां हॉस्टल में रहती हैं तो आप अपनी सहेली से, अपने मित्र से पूजा करा लीजिए। यदि ऐसा भी संभव नहीं है तो आप मानसिक पूजा कर लिए। मानसिक रूप में आप अपने मन में ही भगवान का ध्यान करें, मानसिक ही आप जल अर्पित करें। चंद्रमा जी को आप देखते हुए हाथ जोड़ लें, अर्घ ना दें, देखकर हाथ जोड़कर आप व्रत का पारण कर सकते हैं मित्रों। तो इस तरह से पीरियड्स में भी आप यदि पहली बार व्रत कर रहे हैं या आप कर तो रहे थे व्रत, तब भी आप व्रत को बीच में ना छोड़ें, अपने व्रत को लगातार करते रहें। आपकी रिक्वेस्ट पर यह छोटी सी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। यदि आपको यह जानकारी अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सकट चौथ माता की, गणेश जी की, विनायक जी की सभी कहानियाँ चैनल पर आ चुकी हैं मित्रों, वहाँ जाकर आप सुन सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।